और बुद्धि को भावातीत करने के लिए हमें अपनी सांस पर ध्यान देना चाहिए अपने आप पर ध्यान देना हमारी प्रकृति है जान बूच कर सांस न लीजिए जान बूच कर सांस लीजिए न छोड़िए सांस लेना या छोड़ना अनायास होना चाहिए प्राकृतिक सांस पर ध्यान देजिए ये इसकी व्याख्या है यही तरीका है विचारों का पीछा मत कीजिए विचार सवाल उन से चिपक मत चाहिए विचारों को हटा दीजिए सांस पर पुनह ध्यान दीजिए प्राकृतिक सांसों पर ध्यान दीजिए सांसों में खो जाईए इसके बाद सांसों की गहराई कम होती जाएगी धीरे धीरे सांस हल्की और छूटी होती जाएगी आखिर में सांस बहुत छोटी हो जाएगी और दोनों भावों के बीच में चवक का रूप ले लेगी इस दशा में हर किसी में ना सांस रहेगी ना विचार वो विचारों से परे हो जाएगा ये दशा कहलाती है निर्मल स्थिति या बिना विचारों की दशा ये ठ्यान की दशा है ये वो अवस्था है जब हम पर विश्व शक्ति की बौचार होने लगती है हम जितना ज्यादा ध्यान करेंगे उतनी ही ज्यादा विश्व शक्ति हमें प्राप्ध होगी विश्व शक्ति प्राण मैं शरीर की शक्ति में प्रवाह करती है शक्ति से भरा हुआ शरीर प्राण मैं कहलाता है प्राण मैं शरीर में बहत्तर हजार से ज़ादा रंग रहित नाडियां या शक्ति की नलियां होती है जो पूरे शरीर में प्हली होई है शक्ति नलियां सिर के भाग से शुरू होती है ये भाग ब्रम्रंद्र कहलाता है ये नलियां सारे शरीर में पेड की जड़ों और डालियों की तरह पहली हुई है प्राण मैं शरीर हमारे शरीर का विशेश आधार है प्राण मैं शरीर हमारे कारे यहां तक की हमारे अस्तित्व का स्त्रोथ है प्राण मैं शरीर को गहरी नीद में या फिर ध्यान में विश्व शक्ति मिलती है हम इस शक्ति का उप्योग अपनी सारी मानसिक और शारीर क्रियाओं में जैसे देखना, बोलना, सुनना, सोचना और शारीर कारियों में करते है इनी सारे कर्मों का आधार विश्व शक्ति है विश्व शक्ति का बहाव केवल हमारे विचारों पर आधारत है जब हम सोचने लगते हैं तो विश्व शक्ति का बहाव रुख जाता है मतलब ये है हमारा सोचना विश्व शक्ति का बांध है जब विश्व शक्ति का बहाव कम हो जाता है तो शक्ति नलियों में कम शक्ति पहुँचती है ये कमी हमारे शरीर की शक्ति में रंग रहत सुक्ष्म धव्वे डाल देती है ये धव्वे धीरे धीरे हमारी शरीर में बीमारी पैदा करते है मतलब ये है कि हमारे प्राण में शरीर में शक्ति की कमी सारी बिमारियों की चड़ है ध्यान से हमें बहुत बड़ी मात्रा में विश्व शक्ति मिलती है ये हमारी शक्ति नलियों के जरीए सारे शरीर में पहुंचती है जब विश्व शक्ति बहुत बड़ी मात्रा में शक्ति नलियों में बहने लगती है तो रंग रहित सुक्ष्म धव्वे मिट जाते हैं और जब ये धव्वे साफ हो जाते हैं तो हम सारी बीमारियों से मुक्त हो जाते हैं जब भ्रम रंद्र में शक्ति बहने लगती है तो हमें सिर में और सारे शरीर में भारी बन लगने लगता है जब शक्ति हमारे नलियों को साफ करने लगती है तो हमें उस हिस्से में खुजली या दर्द का आभास होता है कभी कभी हमें भौतिक शरीर के कई हिस्सों में दर्द भी मैसूस हो सकता है इन दर्दों को दूर करने के लिए हमें दवा लेने की जरूरत नहीं है ज्यादा ध्यान करने से ये दर्द दूर हो जाते हैं ध्यान के द्वारा ज्यादा विश्व संजोने से हम सारी मानसिक और शारीरिक बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं अगर हम पिरमिट के अंदर बैठ कर ध्यान करें तो ध्यान की अवस्था साधारन से दिगुनी जल्दी पहुँच जाती है अब हम ये मालूम करेंगे कि पिरमिट और पिरमिट की शक्ती क्या है हमारी पृत्वी ग्रह पर पिरमिट एक मजबूत भवन है जिसको सबसे ज्यादा विश्व शक्ती मिलती है पिरमिट का कोंग बावन डिग्री इक्यावन मिनिट है इस कोंग की बदौलत इसे सबसे ज्यादा विश्व शक्ती मिलती है पिरमिट किसी भी चीज से बनाया जा सकता है पिरमिट को सही दिशाओं में रखना आवश्चक है उत्तर, दक्षर, पूरव और पश्चर